Hello friends, welcome to my TET class. Friends, आज हम देखेंगे मैथ और मैथ में देखने वाले हैं प्रतिशत। सिलेबस के अकॉर्डिंग कहें तो इससे पीछे हमने एक एक नियम पढ़ा था। एक एक नियम बहुत ईजी था जिसे हमने एक ही वीडियो में क्लियर कर लिया था। प्रतिशत आज हम पढ़ेंगे तो प्रतिशत की वीडियो जो आपको तीन चार टुकड़ों में मिलेगी, क्योंकि प्रतिशत को थोड़ा सा डीप में जाकर पढ़ना होगा, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस इसके बाद जो टॉपिक है वो आपका इसी से रिलेटेड। अगर ये टॉपिक आप अच्छे समझ लेते हैं तो प्रॉफिट और लॉस जो है वो आप चुटकियों में सॉल्व कर लेंगे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं प्रतिशत। प्रतिशत क्या है, हम पहले प्रतिशत को समझ लेते हैं, फिर उसके बाद इस पे आधारित कुछ प्रश्नों को देखेंगे और फिर इसमें प्रतिशत वृद्धि कमी जो भी होती है उससे रिलेटेड प्रश्नों को देखेंगे। तो अभी हम देखने वाले हैं प्रतिशत। प्रतिशत क्या है? प्रतिशत अपने आप में सौ के भाग को लेकर चलता है। जैसे आप करोड़ों रुपए की बात करें, करोड़ों रुपए की बात हो रही है, लेकिन इसमें से कुछ हिस्से को खत्म कर दिया गया है, तो हम क्या कहते हैं, उस करोड़ को सौ के रूप में लेते हैं, प्रतिशत के रूप में, और उसमें से कितना हिस्सा खत्म हुआ है उसे अंश के रूप में हम दिखाते हैं। यानी कि प्रतिशत को हम भिन्न के रूप में भी दिखा सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने कोई एग्जाम दिया है, आपके एग्जाम कितने नंबर का है, मान लीजिए 600 नंबर का है। 600 नंबर का आपका एग्जाम है, जिसमें से आपने पाया कितना है, मान लीजिए 361 नंबर आपने पाए हैं। तो क्या है, ये 600 नंबर का तो आपका पेपर था, लेकिन आप इसे 600 नहीं, प्रतिशत के रूप में जब भी आप इसे देखते हैं तो इसे 100 के रूप में देखते हैं। और क्या इसके हिसाब से जब अपना रिजल्ट निकालते हैं तो आपको, आप ये कहते हैं कि हमें इतने प्रतिशत मिला है, हमें इतने प्रतिशत मिला है, और उसके हिसाब से अपने प्रतिशत को आप निकालते हैं। तो यानी कि ये जो मूल होता है, मूल होता है, इसे हम 100 के रूप में रखते हैं। और इसे क्या है, ये जो एक भिन्न के रूप में जब हमें दिखाते हैं तो जिसका भिन्न ये ऊपर अंश होता है और नीचे हर होता है, जब हम इसे भिन्न के रूप में दिखाते हैं तो जिसका हर सदैव 100 रहता है वो आपका प्रतिशत कहलाता है, जिसका हर हमेशा 100 रहेगा। तो ये ऐसे पॉइंट आप समझ भी चुके होंगे। अब कुछ पॉइंट हम यहाँ से उठाते हैं कि संख्या को अगर प्रतिशत में बदलना हो तो वो कैसे बदलेंगे। आप जान गए कि मान लीजिए एक करोड़ की भी बात हो रही हो, इसे प्रतिशत में दिखाना होता आप इस संख्या को 100 प्रतिशत के रूप में ही दिखाएंगे। तो इसी तरह से हम देखते हैं संख्या को प्रतिशत में बदलना। अब देखिए मान लीजिए हम क्या करेंगे, कोई भी एक संख्या ले लीजिए। मान लीजिए हमने एक संख्या ली अभी समझने के लिए, संख्या गुणित सौ, जो मिलेगा वही आपका प्रतिशत है। यानी कि कोई भी संख्या है उसमें आप सौ का गुणा कर देते हैं तो जो आप बनता है वो प्रतिशत कहलाता है। जैसे कोई भी संख्या ले लीजिए, हमने ले लिया पच्चीस गुणित सौ, तो क्या हो जाएगा? पच्चीस सौ हो जाएगा। और ये पच्चीस सौ क्या है? प्रतिशत है। अब आप कहेंगे यहाँ तो सौ दिखा रहे हैं, यहाँ पे पच्चीस सौ कैसे हो गया? तो ये पच्चीस सौ जहाँ प्रतिशत के रूप में दिखाएँगे यहाँ पे इस रूप में, तो ये फिर हमारा सौ ही माना जाएगा। अब कोई और संख्या ले लेते हैं, मान लीजिए दशमलव सात पांच ले लिया, इसमें आप सौ का गुणा कर दीजिए, ये कितने प्रतिशत के बराबर हो जाएगा? अब जैसे दशमलव सौ का गुणा करते हैं तो दशमलव आपका दो अंक दाहिने हाथ पर हट जाएगा, तो आपका आ जाएगा पचहत्तर दशमलव जीरो जीरो आ जाएगा, तो जीरो का कोई मान तो है नहीं, ये हो जाएगा आपका। ये क्या है आपका? प्रतिशत है। एक, अब हम भिन्न की संख्या ले लेते हैं, मान लीजिए हमने भिन्न की संख्या एक बटे पांच ली, इसमें आप सौ का गुणा कर दीजिए। देखिए कुछ पॉइंट ऐसे होते हैं जिन्हें पहले ही पढ़ा दिया जाता है ताकि आपके आगे की वीडियो के लिए काफी हेल्पफुल हो। अब देखिए यहाँ पे बटे का आपका गुणा आ गया, तो बटे का जो प्रोसेस है वो अगर आपने देखा होगा तो यहाँ पे आप इसे इजीली कर लेंगे। इस पांच से हम डायरेक्ट इसको काट सकते हैं, तो पांच दूनी कर देते हैं दस, और ये जीरो यहाँ पे उतार दीजिए तो क्या मिलेगा? अब एक का गुणा बीस में करना है तो कोई मतलब ही नहीं है, तो ये क्या हो गया आपका बीस प्रतिशत। इसी तरह से एक बटे आठ कर ले लेते हैं हम, एक बटे आठ में अगर हम सौ का गुणा करते हैं तो हमें क्या मिलेगा? डायरेक्ट इसे आठ से काट देंगे तो हमें मिल जाएगा बारह दशमलव पांच प्रतिशत। तो ये आ गया आपका प्रतिशत, यानी कि किसी भी संख्या को जब आपको प्रतिशत में बदलना हो तो आप सौ से गुणा कर देंगे तो आपको वो प्रतिशत के रूप में मिल जाएगी। अब आता है प्रतिशत ऑलरेडी दिया गया हो तो उसे संख्या में कैसे बदले। संख्या में तो बदलती नहीं वरन भिन्न के रूप में आती है, यानी कि वो संख्या ये दिखाती है कि जो मूल संख्या है जिससे आप प्रतिशत में रूप में दिखाना चाहते हैं वो कितने अंश के रूप में है। जैसे अब यहाँ पे लेते हैं हम प्रतिशत को संख्या में, संख्या यानी कि जो हमें मिलेगा वो भिन्न, और वो क्या बताएगा आपको हिस्सा, क्योंकि भिन्न क्या बताता है आपका नीचे हर ऊपर अंश, तो वो अंश को बताता है में बदलना। ठीक है, अब करते हैं, मान लीजिए पच्चीस प्रतिशत है। अगर वैसे नॉर्मली आप समझ चुके होंगे कि किसी संख्या का हम चार भाग कर दें तो वो चौथा भाग आपका पच्चीस प्रतिशत कहलाएगा। लेकिन यहाँ पे देखिए पच्चीस प्रतिशत है, अब आप कैसे पता करेंगे? तो पच्चीस बटे में, अब इसी संख्या में आप इसके बटे में सौ कर देंगे तो वो आपको जो संख्या का हिस्सा है वो मिलेगा। जैसे यहाँ पे पच्चीस है, पच्चीस बटे में सौ कर देंगे, अब क्या हो जाएगा, आप काट देंगे तो आपको क्या पच्चीस चौका आ जाएगा, आ जाएगा एक बटे चार। एक बटे चार क्या है? एक बटे चार मूल संख्या का हिस्सा है, यानी कि जो मूल संख्या उसको चार भाग में हम डिवाइड करेंगे तो उसमें से एक हिस्सा लेंगे हम तो वो हमारा पच्चीस प्रतिशत के बराबर होगा। बात को समझिएगा। देखिए और देख लेते हैं, इसी तरह से हम कोई और प्रतिशत ले लेते हैं। मान लीजिए आठ प्रतिशत ले लिया हमने, अब इसको भिन्न में बदलना है हम भिन्न में बदलते हैं तो क्या होगा, आठ के बटे में सौ कर देंगे, काटेंगे तो क्या आएगा, काट देते हैं, दो से कटेगा, यहाँ पे पचास आएगा, यहाँ पे चार, अभी और कट रहा है, फिर काट देंगे, यहाँ पे दो आएगा, यहाँ पे पच्चीस, ये हो गया। दो बटे पच्चीस क्या है, उस भिन्न का वो हिस्सा, वो मूल संख्या का दो हिस्सा है, जिसे हम पच्चीस भाग में डिवाइड करेंगे। तो आठ प्रतिशत बराबर दो बटे पच्चीस। ये प्रोसेस अगर आपको कुछ पॉइंट यहाँ पे ऐसे पॉइंट है जिन्हें आप याद कर ले तो आपको सवाल सॉल्व करने में काफी इजी होगा। इसी तरह से अगर दशमलव की संख्याएं लेती हैं हम, दशमलव जीरो चार कर देते हैं हम, ठीक है, को भिन्न से करना है तो क्या करेंगे आप, दशमलव जीरो चार बटे में सौ हो जाएगा, डिवाइड करेंगे तो दशमलव जीरो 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 चार। तो इस तरह से, यानी कि अगर संख्या को प्रतिशत में बदलना हो तो आप संख्या में गुणा कर देंगे, लेकिन आपको प्रतिशत दिया गया हो तो आप क्या करेंगे, उसी के बटे में सौ कर देंगे तो आपको मूल संख्या मिल जाएगी। अब तो ये कुछ पॉइंट हो गए जिसे आपने जान लिया, लेकिन अब हम इस पे आधारित कुछ प्रश्नों को देख लेते हैं। बहुत इजी, 2018 में इस पर एक प्रश्न आया था, बहुत अच्छा प्रश्न था, तो उस प्रश्न को हम देख लेते हैं। देखिए एक प्रश्न हम लेते हैं, प्रश्न है हमारा 25 का, प्रश्न घुमावदार है, का पांच कितना प्रतिशत है। प्रश्न समझ रहे हैं, 25 है मतलब आपके पास 25 रुपए हैं, जिसमें से हम पांच रुपए अगर रखते हैं अपने पास तो वो पांच रुपए पच्चीस रुपए का कितना प्रतिशत है, यानी कि पांच इस पच्चीस का कितना प्रतिशत। तो आप जानते हैं, अब यहाँ पे पच्चीस किस प्रतिशत के रूप में देखें तो ये क्या कहलाएगा आपका सौ, और सौ का पांच रुपए हम निकाल लेते हैं इस पच्चीस का, तो पांच निकाल लेते हैं तो वो कितने प्रतिशत को दिखा रहा है, आपको सिर्फ ये बताना है। तो हमने क्या कहा था, जब भी आपको प्रतिशत बताना हो तो आप क्या करेंगे, संख्या में सौ का गुणा कर देंगे। तो संख्या में आप क्या करेंगे, सौ का गुणा कर देते हैं। अब यहाँ पे जिस चीज को ज्ञात करना होता है उसे बटे के रूप में सदा ऊपर रखा जाता है। तो संख्या हमारी क्या है, मूल संख्या है पच्चीस और ज्ञात किसका करना है, पांच का। तो हम पांच बटे में यहाँ पे पच्चीस रख देंगे, गुणा कर देंगे सौ का, सौ का गुणा कर देंगे। पच्चीस से हम डायरेक्ट सौ को काट सकते हैं, काट देते हैं। पच्चीस चौका तो पांच चौका बीस, बीस प्रतिशत, यानी कि अगर पच्चीस रुपए का पांच रुपए कितने प्रतिशत है तो वो बीस प्रतिशत के बराबर है। एक और प्रश्न लेते हैं, इसी पर आधारित है क्वेश्चन। पचास का पांच कितना प्रतिशत होगा? प्रश्न वही है, कितना प्रतिशत है। प्रश्न वही है, संख्या बदल दी गई है। यहाँ पे 25 का 5 कितना प्रतिशत है, यहाँ पे 100 का 5 कितना प्रतिशत है। क्या करेंगे आप, गुणा करेंगे। जिसको ज्ञात करना है उसको ऊपर रखेंगे, तो हम 5 को ऊपर रख देते क्योंकि हमें 5 को ज्ञात करना है। जिसमें से हमको निकालना होता है वो पूर्ण होता है, उसे हम नीचे रख देते। तो ये हो गया हमारा 50 गुणित सौ, पचास दूनी पांच दूनी दस, दस प्रतिशत, यानी कि 50 का 5 कितने प्रतिशत है, तो वो 10 प्रतिशत है। ठीक है, समझ रहे हैं ना मेरी बात को। अब ये प्रश्न थोड़ा सा घूम के आएगा, कैसे घूमेगा प्रश्न ले लेते हैं हम। 20 का पच्चीस प्रतिशत ज्ञात करें। अब देखिए, यहाँ पे प्रश्न को देखिए, कह रहा है कि पचास रुपए है, उसका पाँच रुपए कितने प्रतिशत होगा? और लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि बीस रुपए है, इस बीस रुपए का अगर हम पच्चीस प्रतिशत करें तो वो कितने रुपए होंगे? मैं यहाँ पे रुपए में बता रही हूँ कि वो समझने के लिए कि कितने रुपए होंगे। अब आपको बीस रुपए तो है आपके पास, आपको उसमें से पच्चीस प्रतिशत देने हैं, तो आप कितने रुपए देंगे? और यहाँ पे था कि पचास रुपए हैं आपके पास, आपको उसमें से पांच रुपए देने हैं, तो पांच रुपए कितने प्रतिशत के बराबर होंगे? थोड़ा सा उलट फेर है। यहाँ पे जो संख्या ज्ञात करनी थी बटे के रूप में हमने उसे ऊपर रखा, और यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे इसको निकालने का एक अलग प्रोसेस है। प्रोसेस क्या है, एक छोटी सी तालिका है। देखिए ये तालिका, कोई भी चीज अपने आप में जब होती है तो वो सौ के बराबर होती है, चाहे वो कितनी ही बड़ी संख्या क्यों न है, वो एक है तो वो सौ के बराबर है। अगर उस संख्या को हम आधा करते हैं तो पचास प्रतिशत हो जाती है, लेकिन फिर उसी संख्या को हम एक बटे चार करते हैं तो वो पच्चीस प्रतिशत हो जाती है, एक बटे तीन करते हैं तो वह तैतीस सही एक बटे दो प्रतिशत हो जाती है, एक बटे पांच हिस्सा करते हैं उस संख्या का तो वो बीस प्रतिशत के बराबर हो जाती है, एक बटे छह हिस्सा करते हैं तो सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत के बराबर होती है। उसी तरह से एक बटे सात का चौदह सही दो बटे सात प्रतिशत, एक बटे आठ का बारह सही एक बटे दो प्रतिशत, नौ एक बटे नौ का ग्यारह सही एक बटे नौ प्रतिशत, वहीं एक बटे दस का दस प्रतिशत होता है आपका। तो यहाँ से ये अगर आपको याद हो जाता है तो ये बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी आता तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जो रनिंग में उन्हें तो ये पॉइंट याद होते हैं, लेकिन जो रनिंग में नहीं है उन्हें ये पॉइंट याद नहीं होते। तो ऊपर के जो पांच देख रहे हैं ना, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रश्न ज्यादातर यहीं से बनते हैं और ज्यादातर लोग ये जानते भी होंगे। एक सौ प्रतिशत के बराबर, आधा पचास प्रतिशत के, और चौथा हिस्सा जो होता है वो पच्चीस प्रतिशत के बराबर है, एक बटे तीन तैतीस है, एक बटे दो और एक बटे पांच होता है बीस प्रतिशत के बराबर। अगर आप इसे भी समझ लेते हो तो यहाँ से भी अपने सवाल को सॉल्व कर लेंगे। तो क्या रहा है पच्चीस प्रतिशत, तो आप देख रहे हैं पच्चीस प्रतिशत कहाँ है, यहाँ पे पच्चीस प्रतिशत उस संख्या के कितने के बराबर है, एक बटे चार के। तो संख्या क्या है आपकी बीस है और आपको पच्चीस प्रतिशत निकालना है, पच्चीस का आप देख ही रहे हैं। तो आप इसे क्या करेंगे, बीस को ऊपर कर देंगे, बीस को हम सौ से डिवाइड करेंगे। जब हम सौ से डिवाइड करेंगे बीस को तो हमको एक प्रतिशत का मिलेगा। अब एक प्रतिशत हमको मिल जाता है तो उसमें पच्चीस का गुणा कर देंगे तो हमें जितने प्रतिशत का पूछा जाता है उतने का आप गुणा कर दीजिए, आपको आंसर मिल जाएगा। तो बीस बटे आप देख रहे हैं क्या है आपके चार है, एक बटे चार बराबर क्या हो जाएगा एक बटे चार, तो ऊपर आपकी मूल संख्या चली जाएगी और नीचे क्या आ जाएगा आपका, आपका चार। तो बीस बटे में क्या आ जाएगा आपका चार, काटेंगे तो बीस पंजे पांच आ गया। ये पांच क्या है, पांच रुपए, या जो के भी कहना है कि इस संख्या का पांच जो हम लेंगे वो पच्चीस प्रतिशत के बराबर होगा।
ये तो हमने यहाँ से किया। अगर इसे नॉर्मली करना हो, अपने तरीके से करना हो तो क्या करेंगे? तो वही है, बीस लेंगे, क्योंकि बीस मूल संख्या है, सौ से हम इसे भाग देंगे। सौ से भाग देंगे तो हमें क्या मिलेगा? सौ से भाग देने पे एक प्रतिशत में जो मिल रहा है वो हमें मिलेगा। सौ से भाग देंगे और जो हमें मिलेगा वो एक प्रतिशत के बराबर मिलेगा, जिसमें हम पच्चीस का गुणा कर देंगे तो हमको हमारी मूल संख्या मिल जाएगी। तो गुणित क्या कर देंगे? पच्चीस। काट देंगे, पच्चीस चौका चार पंजे, क्या मिला आपका? पांच। यानी कि अगर हम रुपए में देखें तो बीस रुपए का पांच रुपए पच्चीस प्रतिशत के बराबर है। यहाँ भी पांच, यहाँ भी पांच। तालिका से आप जल्दी कर लेंगे, नहीं तालिका तो ये भी आपके लिए इजी और ये इतना भी कठिन नहीं है, ये भी इजी ही है। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन, हम इसी तरह से एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन हम ले लेते हैं, आठ सौ का बारह सही एक बटा दो प्रतिशत होगा, यानी कि आठ सौ रुपए हैं, उसमें से बारह से एक बटे दो प्रतिशत आपको निकालना है, तो कितने रुपए होंगे? हम अगर इसे रुपए के रूप में देखें तो ठीक है। अब देखिए आठ बारह सही एक बटे दो कितने प्रतिशत को दिखा रहा है? बारह सही एक बटे दो, एक बटे आठ प्रतिशत को दिखा रहा है, एक बटे आठ हिस्से को दिखा रहा है। तो एक बटे आठ हिस्से को दिखा रहा है, तो हम जानते हैं क्या है, आठ सौ एक मतलब पूर्ण है, आठ सौ बटे में आठ कर देंगे तो आ जाएगा सौ। ये क्या है, सौ रुपए क्या हो जाएंगे, बारह से एक बटे दो प्रतिशत के बराबर। लेकिन हम तालिका छोड़ देते हैं, अपने मन से करते हैं। तो आठ सौ को हम पहले डिवाइड करेंगे सौ से, तो हमें एक प्रतिशत का मिलेगा, और जो मिलता है उसमें बारह सही एक बटे दो का हम गुणा कर देंगे। यहाँ पे ये मिश्र भिन्न है, इसे पहले हम साधारण भिन्न करेंगे। तो आठ सौ बटे में सौ कर देंगे, बारह दूना चौबीस एक पच्चीस, सॉरी यहाँ पे इंटू रहेगा, पच्चीस बटे में दो, तो पच्चीस चौका कर देंगे। यहाँ पे क्या आ गया आपका चार, चार से हम इसे काट सकते हैं, चार दूनी आठ, ये दो सौ हो गया। दो से इसे काटेंगे तो दो एक कम दो, ये जो दो जीरो आपके उतरते चले जा रहे हैं, ये ध्यान दीजिएगा। तो मिला क्या, हमारे सब जगह सारी संख्याएं कट गई, बचा केवल सौ, और यही सौ हमें यहाँ पे भी मिल रहा है और यहाँ पे भी मिल रहा है। तो आप देख रहे हैं दोनों जगह आपको सौ मिल रहा है। प्रतिशत क्या है, सिर्फ सौ का खेल है, आप सौ को किस तरीके से रखेंगे बस इतना ही जानना आपके लिए प्रतिशत को सॉल्व कर सकता है। एक और सवाल लगा लेते हैं। सवाल है हमारा छत्तीस सौ है का सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत होगा, क्या होगा आपको ये बताना है। तालिका को छोड़ देते हैं हम, यहाँ डायरेक्ट आ जाते हैं। तो छत्तीस सौ बटे क्या करेंगे हम, छत्तीस सौ बटे सौ कर देंगे गुणित, अब इसको कर देंगे सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास, पचास बटे में तीन काट देंगे, पचास से काट देंगे तो डायरेक्ट ये कट जाएगा आपका दो आएगा। अब दो से देखिए, अब यहाँ से आप चाहे दो से इसे काट लीजिए चाहे तीन से काट लीजिए, हम तीन को काट के खत्म कर देते हैं। तीन से काटते तीन एक कम तीन, तीन दूनी छह, यानी कि छत्तीस सौ कट गया पूरा आपका।
दो दो से हम बारह को काटते हैं तो आता है हमारा छह सौ, क्योंकि ये दो ज़ीरो आपके बने हुए हैं छह सौ। अगर आप तालिका से करते हैं तो भी आपको आंसर छह सौ मिलने वाला है और वैसे करते हैं तो भी, यानी कि छत्तीस सौ का अगर हम सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत निकालें तो वो छह सौ के बराबर होगा, यानी कि छत्तीस सौ में से हम छह सौ रुपये लेना चाहें तो वो कितने प्रतिशत कहलाएगा आपका? सोलह सही दो बटे तीन प्रतिशत। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपका ये प्रतिशत देखिए कंप्लीट होता है। अब इस पे जो महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं वो प्रश्न करेंगे। वैसे ये प्रश्न आपके एग्ज़ाम में आया हुआ प्रश्न है। तो फ़िलहाल के लिए केवल इतना। अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।